तो क्लास टेन के बच्चों, मेरी बात को ध्यान से और शांति से सुनो। जो मैं क्वेश्चन आप लोग को इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ, जो टॉपिक्स आप लोग को बताने वाला हूँ, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं चीख के या फिर चिल्ला करके नहीं बोल रहा, तो इसका मतलब ये मत सोचना कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन मैं किसी बच्चे को ये भी नहीं कहूँगा कि आप एन सी ई आर टी बिल्कुल मत पढ़ना। कोई मैं कह ही नहीं सकता, कोई बंदा नहीं कह सकता, जो कह रहा है वो पक्का आप लोग को सिर्फ मूर्ख बना रहा है। मेरी बात को सुनो, आपको एन सी ई आर टी पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन जब तुम एन सी ई आर टी पढ़ रहे हो तो इन टॉपिक्स को बहुत अच्छे से जो है वो सेवन स्टार कर लेना, क्योंकि इनमें से आप लोग के प्रीवियस ईयर में बहुत बार क्वेश्चन आ चुके हैं। प्रीवियस ईयर इसीलिए करे जाते हैं क्योंकि जो टॉपिक आप लोग के पहले से इंपॉर्टेंट है वो हमेशा इंपॉर्टेंट रहेंगी। क्योंकि देखो जो इंपॉर्टेंट है उनमें से आप लोग आपका जो है cbse या फिर कोई भी आपके स्कूल वाले नहीं काट सकते, उनको पता है कि ये इंपॉर्टेंट है, इसको देना ही है। तो प्रीवियस ईयर से हम लोग जो है ना एक हिंट पा सकते हैं जिससे हमें सारे वो क्वेश्चंस पता चल जाते हैं जो इंपॉर्टेंट है। तो ये सारे क्वेश्चंस को अच्छे से कर लेना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को सबसे पहले चैप्टर से। तो हम लोग आ चुके हैं अपने सबसे पहले चैप्टर नेशनलिज्म इन इंडिया पे। और आप लोग को यहाँ पे एक और बात बता दूं कि ये कोई मैथ और साइंस नहीं है कि जिसमें आप लोग के एज इट इज़ क्वेश्चन छप जाए। इसमें ग्रामेटिकली किसी भी तरीके से घुमा करके आप लोग का क्वेश्चन आ सकता है। तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो टॉपिक आप लोग को बता रहा हूँ इन टॉपिक्स को अगर अच्छे से पढ़ लोगे तो किसी भी टाइप का क्वेश्चन बन करके आ जाए, कितना भी घुमा करके क्वेश्चन आ जाए वो सॉल्व कर जाओगे। तो इस चीज़ को फोकस में रखो, इसलिए बता रहा हूँ कि आप लोग को जो क्वेश्चंस है ना वो बाद में दूंगा, जब Term 2 का Exam नज़दीक आएगा वो क्वेश्चंस बना करके दूंगा। लेकिन अगर अभी आपका प्री बोर्ड चला या फिर Exam आने वाला है Term 2 का भी, तो भी ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है आप लोग का पूना पैक्ट। इसके अंदर आप लोग को पता है कि महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ था उससे रिलेटेड आप लोग को अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। सेकंड टॉपिक है आप लोग का नो कोऑपरेशन मूवमेंट। ये आप लोग को पता है जो असहयोग आंदोलन, हाँ हिंदी में इसको असहयोग आंदोलन कहते हैं। और जितने भी हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं मैं उनको बताना चाहता हूँ, ये मत सोचो कि इंग्लिश में आप लोग इसी को हिंदी में ट्रांसलेट कर दोगे, कन्वर्ट कर दोगे, गूगल पे जा कर के लिखोगे तो आपको हिंदी में निकल करके आ जाएगा और वही आपका इंपॉर्टेंट होगा। ऐसा नहीं कि हिंदी में एकदम अलग इंपॉर्टेंट हो, नहीं, यही चीज़ इंपॉर्टेंट है क्योंकि एन सी ई आर टी एक ही है, इंग्लिश है ये, और हिंदी में इसको अगर गूगल पे जा करके ट्रांसलेट करोगे वही आपका इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। अगला है आप लोग का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक वो है सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन हिंदी में, ये भी आप लोग का इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके बाद आप लोग का डिफरेंस इमर्ज था कांग्रेस एंड मुस्लिम की, कौन कौन से डिफरेंसेस इमर्ज हुए थे कांग्रेस और मुस्लिम के बीच में, ठीक है, इसको भी आप लोग को अच्छे से पढ़ लेना है। अगला आप लोग का महात्मा गांधी सत्याग्रह इन वेरियस प्लेसेस, तो आप लोग को पता है कि अलग-अलग प्लेसेस में जो महात्मा गांधी के सत्याग्रह हुए थे उनके बारे में भी आप लोग को अच्छे से यहाँ पे जो है वो पढ़ लेना है। अब आपका हिस्ट्री जो है वो कंप्लीट होती है, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे मैंने आप लोग को बता दिए। अब चलते हैं अपने जियोग्राफी की तरफ। तो जियोग्राफी में जो आप लोग का पहला चैप्टर है जो Term 2 के अंदर आने वाला वो है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। इसके अंदर आप लोग का जो सबसे पहला टॉपिक जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है major problem of cotton textile industry. आप लोगों को कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर आने वाले जितने भी मेजर प्रॉब्लम्स है उनको पढ़ लेना है। हाँ, ये आप लोग के एग्जामिनेशन में आ जाता है और आ जाता है। सेकंड टॉपिक है आप लोग का why is iron and steel industry called a basic. ये भी आप लोग को अच्छे से कर लेना है कि क्यों आयरन और स्टील इंडस्ट्री को जो है वो बेसिक कहा जाता है। Topic number third, importance of jute industry. अब जूट इंडस्ट्री के क्या इंपॉर्टेंस है, क्योंकि आप लोग को पता है कि आज के टाइम पे जूट का जो काम है वो बहुत ही कम होती जा रहा है। राशन की बोरियों को ही जो है वो आज के टाइम पे जूट में यूज़ किया जाता है। तो इंपॉर्टेंस ऑफ जूट इंडस्ट्री आप लोग को यहाँ पे बताना है कि उस इंडस्ट्री का एक्चुअल में क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। ये तो मैंने एग्जाम्पल ऐसे ही दे करके बता दिया, माइंड में आ गया था। अगला आप लोग का topic number four, large scale and small scale industry, इनके बारे में आप लोग को पढ़ लेना है और जो डिफरेंसेस होते हैं उनको भी आप लोग को अच्छे से जो है वो कर लेना है। यहाँ पे आप लोग का ये जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। अब चलते हैं अगले चैप्टर पे, जो कि आप लोग का life lines of national economy, feature of railways in India. अब आप लोग को रेलवेज के फीचर्स बताने हैं इंडिया के अंदर, जो भी इंडियन रेलवे के, ठीक है, समझ जाओ, ठीक है। टॉपिक नंबर सेकंड जो है आप लोग का पाइपलाइंस ट्रांसपोर्ट। अब ये किस टाइप का जो है वो ट्रांसपोर्ट होता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग के एग्जामिनेशन में आ जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तो अच्छे से कर लेना। पाइपलाइंस ट्रांसपोर्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखो जितने भी टॉपिक है वो सभी इंपॉर्टेंट है जो बता रहा हूँ। टॉपिक नंबर थर्ड है आप लोग का मीन्स ऑफ मास कम्युनिकेशन। आपको बताना है कि मास कम्युनिकेशन के क्या-क्या जो भी रिलेटेड चीज़ें होती है ना, मास कम्युनिकेशन क्यों काम आता है, किस काम आता है, कहाँ यूज़ होता है, वो सब चीज़ें आप लोग पढ़ोगे तो इसके बारे में आप लोग को पता चलेगा कि क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो इसको अच्छे से कर लेना है आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से। टॉपिक नंबर फोर है आप लोग का different type of road in India के कितने टाइप की रोड होती है इंडिया के अंदर आप लोग। तो इसके अंदर आप लोग को जैसे हमारी हाईवे होती है, नेशनल हाईवे हो गया, स्टेट हाईवे हो गया, रोड हो गया, विलेज रोड हो गई, इनसे रिलेटेड आप लोग को जितने भी टाइप की रोड्स होती हैं उनके बारे में अच्छे से पढ़ लेना है। अगला आप लोग का topic number five, problem faced by Indian roadways. अब कौन कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है आप सभी लोग जानते हो, ये बेसिक क्वेश्चन है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग के एग्जामिनेशन में बनता है। बेसिक कहने की बेसिक है, इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला आप सभी लोग का नेक्स्ट चैप्टर आ चुका है जो कि पॉलिटिकल साइंस का है, political parties, feature of Congress party in India. Congress party के फीचर्स आप लोग को बताने हैं। सेकंड टॉपिक है आप लोग का merit and demerit of multi party system. Multi party system मतलब कि एमपीएस जो है उसके क्या जो है मेरिट है और क्या डीमेरिट है, इसके बारे में आप लोग को अच्छे से जो है वो पढ़ लेना है। टॉपिक नंबर थर्ड है आप लोग का characteristics of political party and functions. Topic number एक सेकेंड, अगला टॉपिक है आप लोग का role of opposition party in democracy. Opposition party का क्या रोल होता है डेमोक्रेसी के अंदर, लोकतंत्र के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग का ये जो चैप्टर है पॉलिटिकल पार्टीज वो कंप्लीट होता है। अब चलते हैं अपने अगले चैप्टर, अगले चैप्टर आउटकम ऑफ डेमोक्रेसी की तरफ। तो आउटकम ऑफ डेमोक्रेसी में आप लोग का जो सबसे पहला टॉपिक है वो है आपका democratic government are better than its alternative, explain the statement merit of democracy. तो ये आपका एक टाइप का क्वेश्चन है, आप लोग को इसको अच्छे से कर लेना। आपके एनसीईआरटी के अंदर आप लोग को ये जो है मिल जाएगा बहुत आराम से। इसको कर इकोनॉमिक्स के सबसे पहले चैप्टर मनी एंड क्रेडिट पे, जिसके अंदर आप लोग का सबसे पहला टॉपिक इंपॉर्टेंट है फंक्शनिंग ऑफ मनी, के मनी की किस तरीके से फंक्शनिंग होती है। सेकंड टॉपिक है आप लोग का Reserve Bank of India in controlling sector loan. आपको बताना है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का क्या यहाँ पे जो है वो रोल है कंट्रोल करने में लोन्स के सेक्टर को, ठीक है। अगला है आप सभी लोग का यहाँ पे functioning of self help group, ठीक है, ये भी आप लोग का इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब आपका अगला जो थर्ड टॉपिक है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है आपका what is banking and main feature of banking. ये तो इंपॉर्टेंट है, बैंकिंग से रिलेटेड आप लोग का क्वेश्चन जो है वो Exam में आ जाता है, ठीक है। बैंकिंग फीचर क्या होता है बैंकिंग के, ये आप लोग को अच्छे से कर लेना है। अब अगला चैप्टर आप लोगों का globalisation and Indian economy, impact of W T O on Indian economy. आपको बताना है कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का क्या इम्पैक्ट होता है इंडियन इकोनॉमी में, ठीक है। टॉपिक नंबर सेकंड है आप लोग को यहाँ पे लिबरलाइजेशन एंड प्राइवेटाइजेशन, इन दोनों को आप लोग को जो है वो पढ़ लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो अगला टॉपिक है आप लोग का what are MNCs and their functions. तो यहाँ पे आप लोग का सारा का सारा जो है वो इंपॉर्टेंट टॉपिक कंप्लीट होते हैं। तो SST के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे मैंने आप लोग को बता दिए। इसके अलावा एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो मैं आप लोग के एग्जामिनेशन के नज़दीक लाऊंगा। अगर आपका प्री बोर्ड चल रहा है तो इसको इनफ मानो, अभी आप लोग के लिए इतना इनफ है, क्योंकि अभी प्री बोर्ड के हिसाब से इनको कर लो, नहीं तो मैं जो क्वेश्चन दे दूंगा वो भी आप लोग के दिमाग में जो है वो कॉन्फ्लिक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो अभी इनको अच्छे से कर लो, ठीक है। Thank you.